Анठिhero artists विपक्ष को अपनी भूमी का निभानी चाहिए और सत्ता पक्ष को अपनी भूमी का निभानी चाहिए विपक्ष सवाल उठाए, प्रशन करे, और सरकार को उनका उंतर देना है पर विपक्ष सदन का वाकवट कता चला जाये, वह अच्छी परंपरा नहीं है और मैंने तो पहले उठकर कह दिया, कि विपक्ष जो भी मुद्दे उठाना चाहता है, उनको उठाने का पूरा मोका दिये जा, पर विपक्ष संसनी खेज मुद्दे उठाकर अपनी जो रानितिक रूटियां सेखना चाहता है, और बिना तरक के बात करता है, तो उससे सदन क महाल गर्मा जाता है, और निश्ची तोर पर वो कोई ना कोई भाना पकड़ के वाक आउट करके बाहर निकल जाते हैं, आज प्रतिपक्ष के नेता ने अपनी बात रखी, हमने कहाँ खुल के रखिये, और उन्हेंने अपनी बात को रख्था, और उसके बाद आभी सदन की कारवाई चली, परशन उत्तर के समय भी, ऐसे पहले कभी नहीं होता था कि क्वेश्चन आवर के समय, पॉइंट ओफ ओडर दिया जाए, लेकिन अध्यक्ष मोहदे, स्पीकर मोहदे ने अपने विवेक का परिचे देते हुए, विपक्ष के नेता को, क्वेश्चन आंसर से पहले ही उनको अपनी बात रखने का मोका दिया, महौल बना और सदन चला, ये अच्छी बात है कि वो जनता से जुड़ेवे मुद्दों को उठाएं, हर एक मुद्दे पर सरकार्म का जवाब देने के लिए तियार है, मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि विपक्ष को चर्च से भागना नहीं चीए, अपने मुद्दे उठाने चीए, मैं विदान सभा में अंदर सभा पतल पर एक स्टेट्मेंट दूँगा, और ऐसा नहीं है कि किसी की सेलरी को रोका जा रहा है, सरकारी, करमचारी और अधिकारी हमारे भाई है, जब फाइनेंशल डिसिप्लेल ना होता है, तो इस परकार के थोड़ी सी समस्या रहती है, और उसको ठीक धंग से हमने परदेश को आगे बढ़ाना है, बोर्ड निगमों की और इनकी सेलरी तो निगल रही है, जो सरकारी भीवाग है, उसमें थोड़ा सा सिस्टम को ठीक कर रहे हैं, और निष्ची तोर पर आ का ठेकओ की निलामी की बात वी थी, तो मैं यह कहना चाहूंगा कि उसका अमने जवाब दिया क्योंकि उसमें वो कल भी वाक ओट था, दो दिन से जवाब था, तो हमने एक साल में चार्सोपचासी क्रोड पे शिराप की विक्री से कुमाए और जो भारती जनता पाटी है, तो आप अंदाजा लगाए कि किसमें कहा नहीं मिताए हैं, अगर किसी फिसकल डिसिप्लेइन करना आर्थिक संकट से ओबर रहे हैं, आर्थिक संकट को हम पार कर चुके आप डिसिप्लेइन लाकर हमाचल परदेश को सेल्फ रलाइंट बनाने की तरफ आतव निर्बर माच जरूरी है, और इसमें फैसले किये जाएंगे, आर्थिक संकट का बहुत आए हैं, अगर को जैराम टाकुर जी को आना जीनाव, हमने तो बोला कि पहला मुद्दा उनका है, हम चाहते हैं कि BTIK कूप और बंदन पर ये विपक्स चर्चा करें, हमने तो सरकार की तरफ से ला हम बताना चाहते हैं कि BTIK कूप और बंदन क्यों हुआ, और कैसे डवल इंजन की सरकार ने जनता के खजाने को लुटा दिया, बिजली माफ कर दी, पानी माफ कर दिया, छेसों के करीब शिक्षा संस्तान और स्वस्ते संस्तान खोल दिये, इन सब चीजों को अगर वो चर् प्रदेश की अर्थ विवस्ता का उसका प्रभाव पड़ता है, जो एक रोड रुपया इंकम टेक्स देता हो, उसको मुफत की बिजली नहीं चीए, मुफत का पानी नहीं चीए, इननोंने बीजना सोचे समझे, बिजली पानी मुफत का उन लोगों को दे दिया, जो लोग पानी बीजली भी घरना चाहते थे, इसको मुफत में मिलने चीए, जो गरीब है, उसको मुफत में मिले, कोई दुख नहीं है, चाए पानी चाहिए बिजली है, इन सब चीजों के मध्या नजर, जयाराम जी ने जो पांच सालिस परदेश के खुजाने को लटाया है, उस द के लिए और उठाने के लिए रियाजस्त्त में बृदी करने के लिए हमने परमुक कदम उठाए है, उसमें सबसे बड़ा कदम जो है, वो जो बिजली है, जो लोग बिजली का बिल देना चाहते हैं, कई लोग मुझसे संपर्क कर रहे हैं, तकरीमें काफी लोगों ने अपता लाक है उसको कम करेंगे, पानी में मिनिमियम हमने सौर प्या पानी के बिल का कर दिया, लेकिन उन परिवारों के लिए नहीं जिनकी परिवारों की पचास अजार पे से इंकम कम हैं, उनसे सौर प्या भी नहीं लिया जाएगा, बसीज में जो हमारा थोड़ा बहुत परिवारों किया जा सकते हैं उसमें बढ़ रहे हैं और तीसरा हम अपनी अर्थ विवस्ता में श्राब के ठेकों की नलामी से जो हमें रेवन्यू आ रहा है इस साल डेट सो क्रोड का अधिक राज़त सब आ रहा है, यह इंवेस्मेंट ट्रेन होती रही है, तो और भी कई इसे डीजल के में और बढ़ा रहे हैं तिन सब चीजों को बढ़ा कर हम आगे बढ़ रहे मेरा यह मानना है कि सरकारी करमचारी अधिकारियों के सिहोग से हम परदेश की वर्त विवस्ता को आगे बढ़ा रहे हैं बहुत बहुत अज़ा है